हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले कि आपकी जो कंपनी आपका PF का पैसा काटती है या कंपनी या संस्था और आपका PF का पैसा वहाँ कटता है तो आप एक PF लेने के हकदार हो जाते हो। तो PF का पैसा निकालने के लिए आपको UAN number की ज़रूरत होती है। तो चलिए उस UAN को आपके पास अगर आपको कंपनी ने दे दिया है तो उसको Activate कैसे करते हैं, यह प्रोसेस है इस वीडियो का। तो Activate करने के लिए UAN को कैसे Activate करते हैं सब कुछ आपको बारीकी से सिखाएंगे। इस वीडियो के अंत तक आपको पूरा बने रहना है, तो स्किप मत करना क्योंकि बहुत बारीकी से एक एक पॉइंट मैं समझाऊंगा Activate का।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल Subscribe करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
दोस्तों अगर आप भी किसी कंपनी या संस्था में काम करते हो और आपका वहां पर PF कटता है या आपको PF का पैसा मिलता है तो दोस्तों यह आपके लिए वीडियो बहुत ज़रूरी होने वाली है, क्योंकि जब आपको UAN number मिल जाता है तो उसको आप इस ऑप्शन पर आके उसको लॉगिन करना होता है। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, उसको आप डाल तो दोगे, UAN का ऑप्शन तो होता ही है। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर इस ऑप्शन में यहाँ पर UAN डालना होता है, आपको दिख भी रहा होगा, UAN का ऑप्शन आपको दिख गया होगा, यहाँ पर डालना होता है। और इस जगह पर UAN डालने के बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना होता है और यहाँ पर आपको ये कैप्चा होता है, यहाँ पर डालने के बाद एक साइन इन का ऑप्शन होता है जस्ट नीचे, यहाँ पर उसको साइन इन करना होता है। तो दोस्तों मैं जो आपको एक चीज़ बता रहा हूँ इस पर आपको ध्यान देना है, क्योंकि अगर आप किसी कंपनी या संस्था में काम करते हो, नए हो आप, तो आपको क्या होता है, UAN number तो कंपनी देती ही है, लेकिन क्या होता है वह UAN आपका Activate नहीं होता है। तो आपको क्लियर हो चुका होगा। यहाँ पर मैं जो चीज़ बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है, दोबारा मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। वो जो कंपनी ने आपको UAN number दिया है वह Activate नहीं होता है, उसको Activate करना होता है, तभी जाके आप PF की सभी सुविधा ले पाएंगे, आपको PF का पैसा तभी उससे निकाल पाओगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि UAN कैसे Activate होता है। यह वीडियो इसके लिए है, यही पर्पज है इसका कि UAN activate कैसे होता है। तो जस्ट नीचे की तरफ मैं आपको यहाँ ले जाता हूँ इसी पोर्टल पर, जिसमें मैं इस समय आपको दिखा रहा हूँ, यूनिफाइड पोर्टल होता है ये है। और आपको यहाँ पर जस्ट नीचे की तरफ दिखेगा Activate uan. तो दोस्तों पहले जो आपके पास इस समय UAN है, आपकी कंपनी ने जो आपको दिया है उसको Activate करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप उसको Activate नहीं करोगे तब तक वह काम नहीं करेगा, वह किसी काम का नहीं है। तो चलिए यहाँ से Activate करने का तरीका आपको सिखा देते हैं और Activate पर मैं क्लिक करके आपको दिखा रहा हूँ, जो जो चीज़ है वह आपको भरना सिखा रहा हूँ। Activate पर क्लियर कर दिया है मैंने। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ दिख रहा होगा Activate जो ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पर UAN का जो पोर्टल है पूरा है कुछ इस प्रकार से आ जाता है, Activate you are UAN.
तो यहाँ से हमको Activate करना होता है। यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं, मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर देता हूँ। कभी-कभी क्या होता है, जब UAN number नहीं होता है हमारे पास, तो क्या होता है, मेंबर आईडी से भी आप अपना UAN number और Activate कर सकते हो। तो क्लियर हो चुका होगा, मेंबर आईडी से भी आप अपना UAN number निकाल सकते हो, UAN का पासवर्ड निकाल सकते हो। तो क्लियर हो चुका होगा। तो यहाँ पर दो ऑप्शन दे रखा है। तो चलिए हम यहाँ से UAN से करेंगे डायरेक्ट, क्योंकि हमारे पास UAN number है। तो यहाँ से मैं हमें मेरा UAN number डाल दूंगा। जो जो चीज़ बता रहा हूँ आपको ध्यान देना है। यहाँ पर UAN number होता है जो बारह डिजिट का होता है, वह डाल देना है। अब मेंबर आईडी का ऑप्शन आपको नहीं चुनना है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन होते हैं, क्लियर हो चुका होगा। तो UAN से हम कर रहे हैं, तो UAN हम डाल चुके हैं। उसके बाद जस्ट नीचे आपको दिख रहा होगा आधार का ऑप्शन। यहाँ पर जो आधार का ऑप्शन है वह आपको मैं दिखा देता हूँ। इसके अंदर हमको आधार के ऊपर एक बारह सोलह बारह डिजिट होते हैं, सॉरी बारह डिजिट को आपको यहाँ डाल देना। आप देखना आपके आधार कार्ड पे बारह डिजिट नंबर होते हैं, सबके अलग-अलग होते हैं, वह आपको यहाँ पर डाल देना है। अब आपका जो आधार कार्ड के अंदर नेम है सेम आपको यहाँ डाल देना है, जैसा उसके ऊपर लिखा हुआ है सेम आपको आधार कार्ड के ऊपर जो डेट ऑफ बर्थ है सेम आपको यहाँ डाल देनी है। अब एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पर आप कंफ्यूज हो जाते हो मोबाइल नंबर डालते समय। <clears throat> तो यहाँ पर क्या करना है आपको, जो मोबाइल नंबर डालना होता है वह आपको मोबाइल डालना होता है। जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति का PF कटता है, चाहे वह आप हो चाहे जिसका आप UAN activate कर रहे हो, उस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूँ। उस व्यक्ति का जो आधार कार्ड है उसके साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर को ही आपको यहाँ पर डालना है, तभी जाके आपका ये Activate होगा, क्योंकि उसके ऊपर ओटीपी जाएगा। क्लियर मोबाइल नंबर आपको एकदम क्लियर हो चुका होगा। अब आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, नीचे कैप्चा का एक ऑप्शन होता है, यहाँ पर हमको कैप्चा डालना होता है। यह वाला जैसा सेम इधर होता है सेम ही आपको यहाँ डालना होता है। तो ये प्रोसेस पूरा करना होता है। जस्ट नीचे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, आपको यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ पर कुछ इसकी गाइडलाइन होती है, इसको पढ़ लेना है आपको। और यहाँ पर इसमें एक चौकोर सा आपको दिख रहा होगा, इस चौकोर से पे आपको क्या होता है क्लिक करना होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद ये थोड़ा ऊपर चला गया है, यहाँ पर आपको दिख गया होगा। इस चौकोर पे ही हमको क्लिक करना होता है और उसके बाद गेट ऑथराइजेशन पिन पर यहाँ पर हमको क्लिक करना होता है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो हमें एक मैसेज आता है, हमारे जो मोबाइल आधार कार्ड के साथ जुड़ा हुआ है उसके ऊपर एक मैसेज आएगा। उस मैसेज को या उस ओटीपी को, ओटीपी बोलते हैं, मैसेज के साथ ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको डालना होता है। कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर सभी डिटेल आपको डाल देनी है। मैं आपको एक बार ये थोड़ा सा ब्लैंक दिखा रहा हूँ, ब्लैंक के बाद आपको ये दिख रहा होगा, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। ये वाला जो ऑप्शन है इसी के अंदर सभी डिटेल डाल देनी है और डिटेल आपको डालनी है कुछ इस प्रकार से।
यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आ जाता है और आपको कुछ इस प्रकार से डाल देना है। यहाँ पर कुछ निजी पहचान को छुपाते हुए मैं आपको एक फ़ोटो दिखा रहा हूँ। इस फोटो के माध्यम से आपको देख लेना है। मैंने यहाँ पर सभी डाटा भर रखे हैं और यहाँ पर एक निजी पहचान को मैंने छुपा दिया है और उसके बाद चौकर पर भी मैं क्लिक कर दूंगा और गेट ऑथराइजेशन पिन पर मैं क्लिक करूंगा। तो आपको एक बार देख लेना है, इसको रोक के आपको आराम से देख लेना है। तो दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके गेट ऑथराइजेशन पिन पर क्लिक करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है गेट ऑथराइजेशन पिन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो एक आपको ऑप्शन खुल जाता है जिसमें आपको ओटीपी डालने का एक ऑप्शन आ जाता है और आपको मैसेज आता है आपके मोबाइल पर जो आपके आधार कार्ड के साथ जुड़ा है, जो मोबाइल आपने डाला है उस मोबाइल पर आपको आए ओटीपी आ चुका है और ओटीपी को हमको देख लेना है कितने डिजिट का है। सेम ऐसा कि ऐसा हमको इस ऑप्शन में यहाँ पर डाल देना है। ऑप्शन आपको कुछ इस प्रकार से दिखा रहा हूं क्योंकि हमें यहाँ पर एक डिटेल आती होती है वह हटानी होती है निजी पहचान, और आपको यहाँ पर ऑप्शन भी दिख रहा होगा, इसमें डाल देना है और validate OTP and activate UAN वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आपको ध्यान से देखना है, जब भी मैं बोल रहा था आपको वीडियो को बहुत ध्यान से देखना है तभी जाके आप इसको कर पाओगे और मिस्टेक मत करना, क्योंकि अगर मिस्टेक करते हो तो आपका ये दोबारा आपको करना पड़ेगा। तो आपको ये क्लियर हो चुका होगा। फाइनली हमें यहाँ पर यूएनए का जो Activate है वो सक्सेसफुली हो चुका है और आप यहाँ पढ़ भी सकते हो। हमें मैसेज भी आ चुका है, आपको दिख भी रहा होगा। तो यहाँ पर मैसेज आ चुका है और एक मैसेज आपको आपके जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है, जिस व्यक्ति का आपने अभी Activate किया है, उसको एक यूएनए और पासवर्ड का एक मैसेज गया होगा। अब आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, वह यूएनए के साथ जो पासवर्ड होता है वह आपको चेंज कर लेना है। अब चेंज कैसे करते हैं तो उसके लिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ। आपको डिस्क्रिप्शन में मैं एक वीडियो दे रहा हूँ, उसको आपको देख लेना है। थंबनेल भी मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि इसका आपको मेरे चैनल पर ही मिलेगा, SANU GODIYAL पर। और आपको ये वीडियो का मैं थंबनेल दिखा रहा हूँ, इस पर आपको चले जाना है और ये वीडियो जरूर देखनी है क्योंकि आपको Activate करना होगा। उसके बाद आपको उसको चेंज करना होता है पासवर्ड को, क्योंकि लॉन्ग पासवर्ड होता है, उसको चेंज करने का प्रोसेस आपको यहाँ से पता लग जाएगा। इस वीडियो को आप देख लेना। डिस्क्रिप्शन आपको पता ही होगा, वीडियो के जस्ट नीचे जो ये चलता है इसके जस्ट नीचे आपको डिस्क्रिप्शन होता है, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगा। लिंक मैं वहाँ पर दे दूंगा, उसको आप देख लेना वीडियो को और उसके बाद आप उसको दोबारा पासवर्ड को चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों इसके अनुसार आप अपना PF के सभी काम अब कर पाओगे आसानी से और PF का पैसा भी आप आसानी से अब निकाल पाओगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। PF में जो भी केवाईसी वगैरह होती है वह आप खुद ही कर लेना। उसके लिए आप हमारे वीडियो देख सकते हो, हमारे चैनल पर जाके केवाईसी वगैरह कैसे करते हैं, जो भी है वो संबंधित PF से संबंधित ही वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। SANU GODIYAL को प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में भी आया होगा और पसंद भी आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।